Hey guys, very good evening to all of you. मैं दीपेश कौशिक स्वागत करता हूं आपका study iq के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। जल्दी से आप लोग मुझे बता दीजिए क्या आपके पास मेरी आवाज़ जो है वो ठीक तरीके से पहुंच पा रही है? Everything is clear, picture quality, आवाज़ सब कुछ ठीक है एकदम? क्या मेरी आवाज़ आपके पास में आ रही है? चलिए, Ajay Shaw, hi, Ritu Agarwal, good evening. Okay, आवाज मेरी आपके पास में ठीक तरीके से आ रही है। So guys, let's start our session. और आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के एक महत्वपूर्ण वंश की। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मध्य प्रदेश के इतिहास में बहुत सारे वंशों ने शासन किया है, जिसमें से हम जब प्राचीन काल की बात करते हैं तो चंदेलों के शासन की बात की जाती है। आधुनिक काल में जब बात करते हैं तो यहाँ पर सिंधियास की बात की जाती है। और यही सिंधियास के समकालीन ही एक शासक थे जो हम यहाँ बात करने वाले हैं, वो थे मालवा के शासक और जिनका नाम था होलकर वंश। होलकर वंश एक ऐसा साम्राज्य जो सूबेदार के तौर पर प्रारंभ किया गया था मल्हार राव होलकर के द्वारा, और धीरे-धीरे अपनी शक्तियों के द्वारा आसपास के क्षेत्र में, या अगर देखा जाए तो मालवा से लेकर पंजाब तक में मल्हार राव होलकर की तूती बोलती थी। और आज मैं और आप इसी बात पे यहां चर्चा करेंगे कि मल्हार राव होलकर या होलकर वंश के संस्थापक किस तरीके से यहां पर मालवा में या मध्य प्रदेश में एक संप्रभुत सरकार बनाने में सफल रहे। तो चलिए मेरे साथ में, अगर आपको ये वीडियो जो है ठीक तरीके से क्लियर देख पा रही है तो आप इसको लाइक कर दीजिएगा एक बार। चलिए, so guys let's start our session. और ये हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की। देखिए मध्य प्रदेश में आपको पता है कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के लिए स्पेशली यहां पर हम बात करते हैं, और मध्य प्रदेश के यूनिट नंबर फाइव में बात की गई है मध्य प्रदेश के प्रमुख राजवंशों की, और उन्हीं राजवंशों में एक प्रमुख है वो है होलकर वंश। होलकर वंश जिसकी स्थापना सत्रह सौ अट्ठाईस में मल्हार राव होलकर के द्वारा की गई थी, और वो इस वंश के प्रथम शासक थे। प्रथम होने के साथ साथ में प्रतापी शासक भी कह सकते हैं। उनके बाद के जितने भी शासक हुए उन सब में कुछ ना कुछ कमियां हमको देखने को मिलती हैं। लेकिन हम जब बात करते हैं मल्हार राव होलकर की, तो उन्होंने अपने साम्राज्य को शून्य से शिखर तक पहुंचाया। एक छोटे से सूबेदार मराठाओं के अंतर्गत, मराठाज जिसके संस्थापक मराठा वंश की स्थापना आपको पता है कि शिवाजी के द्वारा की गई थी, और बाद में मेन जो पावर आई पेशवा के पास में आई, और उन्हीं पेशवा में सबसे प्रथम जो पेशवा थे जिनका नाम था बाजीराव प्रथम, बालाजी विश्वनाथ के बेटे बाजीराव प्रथम, जिनका कार्यकाल 1720 से लेकर 1740 तक रहा। और उन्हीं बाजीराव प्रथम के द्वारा जितने भी उनके सूबेदार थे, सामंत थे, उनको धीरे धीरे क्षेत्र वाइज उनको वर्गीकृत कर दिया गया, क्षेत्र बांट दिए गए, जिसमें से सिंधिया जो थे वो ग्वालियर आए, होलकर जो थे वो इंदौर वाले क्षेत्र पे आए, गायकवाड़ जो थे वो गुजरात में रहे और भोंसले महाराष्ट्र में शासन किया। आज हम यहां बात करेंगे होलकर वंश के मल्हार राव होलकर की, ठीक है। So guys let's start our session. सबसे पहले यहां पर दो तीन सवाल जो है हमारे सामने आएंगे, वो ये कि कौन थे होलकर, शासन क्षेत्र इनका क्या था और प्रमुख शासक कौन थे। तो इसको जानने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमको ये पता होना चाहिए कि पहले जो यहां पे जो शासन करता था उनके बारे में आप लोग क्या जानते हैं, ठीक है। सबसे पहले मराठा में हम बात करेंगे तो मराठा वंश की स्थापना शिवाजी के द्वारा की गई थी, ये बात बिल्कुल अच्छी तरीके से आप लोग जानते हैं, ठीक है। और शिवाजी के बाद में बहुत सारे शासकों ने शासन किया और यहां पर मेन पावर आ जाती किसके पास में, पेशवा के पास में, ठीक है। शिवाजी की अगर बात कर लेते हैं तो शिवाजी मुख्य रूप से मुगल साम्राज्य, मुगल साम्राज्य, मुगल डायनेस्टी में अगर आप देखा जाएगा तो यहां पर जो मेन शासक था शिवाजी के टाइम का, उसका नाम था औरंगजेब। औरंगजेब, ठीक है। औरंगजेब वही औरंगजेब है जिसकी मृत्यु 1707 में हो जाती है और इसके बाद के जितने भी शासक यहां पर होते हैं वो सारे के सारे, हम अगर उनको अयोग्य कह दें तो वो बिल्कुल भी कोई बड़ी बात नहीं होगी। और इसी बात का फायदा उठा के मराठाज ने दिल्ली पर आक्रमण करना प्रारंभ कर दिया और इन्हीं पेशवाओं में से सबसे प्रथम जो, जो सबसे जो प्रसिद्ध शासक हुआ उसका नाम था बालाजी बाजीराव प्रथम, फर्स्ट, जिसने 1720, 1720 से लेके 1740 पर शासन किया। और इसके शासनकाल की सबसे प्रमुख ये बात थी कि इसने दक्षिण पर आक्रमण करना प्रारंभ कर दिया था। अगर आपको याद हो, हैदराबाद का जो निजाम था उनको बाजीराव प्रथम ने ही हराया था। और दूसरा कारण सबसे प्रमुख जो देखा जाता है वो इनका संबंध मस्तानी बाई के साथ में था। इस बात से भी इनको आज तक याद किया जाता है। आपने देखा होगा कुछ टाइम पहले मूवी आई थी एक, बाजीराव मस्तानी, बुंदेलखंड की वो वो राजकुमारी जो बाजीराव के साथ में विवाह करके प्रसिद्ध हुई।
और इन्हीं के शासनकाल में बाल, बालाजी बाजीराव प्रथम के शासनकाल में ही यहां पर भारत में भारत में जो मराठास के क्षेत्र थे उन क्षेत्रों को कई छोटे छोटे क्षेत्रों में बांट दिया गया, जिसमें से मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि जो गायकवाड़ थे वो गुजरात में चले गए, भोसले महाराष्ट्र में शासन किया, सिंधियाज ने ग्वालियर में शासन किया और होलकर जिनको जिनका शासन मालवा क्षेत्र पर घोषित किया गया। देख लेते हैं यहां पर मालवा लिखेंगे, यहां पर हम होलकर। ग्वालियर की बात कर लेते हैं, ग्वालियर में सिंधियाज। गुजरात की बात करेंगे गायकवाड़, और इसके बाद में महाराष्ट्र की जब बात की जाती है तो यहां पर भोसले राजवंश ने शासन किया। सिंधियाज के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं, अब बात यहां पर आज हमको करनी है होलकर राजवंश के बारे में। तो सबसे पहली बात कि जो होलकर थे, इस होलकर का अर्थ क्या है। देखिए देखिए बात यहां पर क्या आती है कि जो मल्हार राव होलकर हैं ये एक कृषक जाति से हैं, कृषक जाति से हैं, या इनको हम बोल सकते हैं कि ये चरवाहा जाति से हैं, जिसको आज के टाइम पे हम पाल समाज या बघेल समाज बोल देते, ऐसा बोला जाता है कि इन्हीं के ये पूर्वज थे। ये बेसिकली देखा जाए तो ये मथुरा क्षेत्र में रहते थे, लेकिन कुछ समय के बाद में दक्कन वाले क्षेत्र में आकर बस गए। और दक्कन वाले क्षेत्र में वो जगह थी जिसका नाम क्या था, हॉल, हॉल या होल बोल सकते हैं। वहां के रहने वाले ये जो लोग थे, इसलिए इनका नाम क्या पड़ गया यहां पर, होलकर इनका नाम पड़ गया। यहां तक की बात ठीक है, होलकर इनका नाम पड़ गया है। चलिए अब जो मल्हार राव होलकर है, मल्हार राव होलकर ये मराठा की सेना में एज अ सैनिक भर्ती होते हैं, एज अ सोल्जर इनको रिक्रूट किया जाता है। और रिक्रूट करने के बाद में धीरे से कहानी जो पहुंचती है अपनी योग्यताओं के आधार पर ये क्या बन जाते हैं, उसमें सूबेदार बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, सूबेदार बन जाते हैं। और टाइम के साथ में धीरे धीरे पेशवा के द्वारा इनको मालवा के नौ परगना, परगनाओं का अगर उस काल पे देखा जाए तो हम बोल सकते हैं एज एज टू डिस्ट्रिक्ट, आज के टाइम पे जो डिस्ट्रिक्ट है उस टाइम का हम बोल सकते हैं कि नौ परगने जो थे वो मालवा में क्षेत्र में शामिल कर दिया गया और वहां पर मल्हार राव होलकर को यहां पर नियुक्त कर दिया गया एज अ सूबेदार। सुबह होता था ना सूबेदार, ऐसा नियुक्त कर दिया गया।
और धीरे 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 1728 से लेकर 31 के दौरान इन्होंने अपने आप को वहां पर स्वतंत्र राज घोषित कर दी और जो पेशवा थे उन्होंने भी इसको अपनी मान्यता प्रदान कर दी। ये सामने आप जो देख पा रहे हैं ये हमारे सामने है मल्हार राव होलकर और यही है होलकर राजवंश के संस्थापक। कौन है ये? होलकर राजवंश के संस्थापक, जिनका जन्म 16 मार्च सोलह सौ तिरानवे को हुआ था और जिनकी मृत्यु 20 मई 1766 को हो जाती है। 1766 में इनकी क्या हो जाती है? डेथ हो जाती है। क्लियर है यहां तक की बात? तो ये अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश में होलकर वंश का संस्थापक कौन था, तो वहां पर आपकी वहां का आपका आंसर क्या हो जाएगा बेटा? मल्हार राव होलकर आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है यहां तक की बात? Everything is clear. चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, इनके बारे में क्या क्या स्पेशलिटी है जो आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहां पे लिखा हुआ है होलकर राजवंश ने 1728 से लेकर 1948 के 200 वर्ष के कार्यकाल में मालवा पर शासन किया। ध्यान दीजिएगा, 1728 से लेकर 1948 तक मालवा का जो क्षेत्र था वहां पर क्या किया? शासन किया। और मल्हार राव होलकर से लेके यशवंतराव होलकर, यशवंतराव होलकर इस होलकर वंश के अंतिम शासक थे। यशवंतराव होलकर द्वितीय इस वंश के अंतिम शासक थे। यहां से लेकर यशवंतराव होलकर तक टोटल जो राजा हुए यहां पर वो हुए चौदह। टोटल चौदह शासकों ने यहां शासन किया। लेकिन इसके साथ साथ में दो महिला जो शासिका थी उन्होंने भी यहां पर शासन किया और उन्हीं के बारे में यहां बात करेंगे, जिनमें से एक प्रमुख जो थी जिनका नाम था अहिल्याबाई होलकर, जिनको लोगों ने राजमाता की संज्ञा भी दी थी, राजमाता भी उनको कहा जाता था या कहा जाता है। तो यहां पर हमने पहली बात क्या सीखी कि भाई होलकर वंश की स्थापना मल्हार राव होलकर ने की है। इसका टोटल जो कार्यकाल था वो 1728 से लेकर 1948 तक रहा, क्योंकि भारत आजाद हुए थे 1947 में और उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद होने के बाद में जितनी भी रियासतें थी उनको भारत, भारत के गणराज्य में क्या कर लिया गया, शामिल कर लिया गया। तो 1948 में इसको भी शामिल कर लिया गया। अच्छा, इतिहास की जब बात करते हैं तो मैंने आपको बताया था कि ये मराठा जो पेशवा होते थे उनके यहां पर क्या था, सेनापति था, और सेनापति के साथ में क्या बन गया, सूबेदार बन गया। और इसके साथ साथ में इसको नौ परगना जो थे वो क्या कर दिए गए, शामिल कर दिए गए मल्हार राव होलकर को। और अपने शासनकाल के दौरान एट द लास्ट 1766 में इनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। 1766 में इनकी मृत्यु हो जाती है और इनका जो शासनकाल था वो मालवा से लेकर पंजाब वाले क्षेत्र तक आप देख सकते हैं। कहां से लेकर कहां तक, मालवा से लेकर पंजाब वाला जो क्षेत्र था वहां तक आप इसका शासनकाल देख सकते हैं। तो बेटा यहां तक मुझे लगता है कि सारे क्वेश्चन जो हैं ये आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी। ठीक है, एक छोटा सा मैं आपको मैप बता देता हूं कि कौन सा शासनकाल कहां तक रहेगा इनका। ठीक है, सुनिए जरा, ये मान लेते हैं अपना भारत है, उस टाइम का अविभाजित भारत है, ठीक है। ये हमने बना लिया क्योंकि मैं उस टाइम में बना रहा हूँ, क्योंकि उस टाइम पे पाकिस्तान का निर्माण नहीं हुआ है, तो ये हमारा अविभाजित भारत है। और उसी क्षेत्र में यहां से लेकर इस पर्टिकुलर एरिया से लेकर ये पूरा का पूरा टाइम पीरियड जो आप देखेंगे, यहां पर शासन किसका था? यहां पर शासन था मल्हार राव होलकर का, जो होलकर वंश के संस्थापक थे। ठीक है, यहां तक की बात क्लियर है। चलिए अगले पॉइंट की बात करेंगे। इनके पुत्र होते हैं खांडेराव होलकर। मल्हार राव के जो पुत्र थे उनका नाम क्या होता है? खांडेराव होलकर। खांडेराव होलकर एक प्रसिद्ध योद्धा योद्धा थे, बहुत कुशल थे और अपने पिता के साथ में बहुत सारे ऐसे क्रियाकलाप थे जिनके साथ में वो शासन करते थे अपने पिता के साथ में। ठीक है, यहां तक की बात। अच्छा, अब अगर आपसे पूछा जाए खांडेराव के पिता का नाम तो आपको पता है मल्हार राव होलकर। लेकिन अगर मान लीजिए आपसे पूछा इनकी माता का नाम तो क्या बताएंगे? गौतमाबाई। क्या नाम था? गौतमाबाई इनकी माता का नाम था। ये जो है ये होलकर वंश के द्वितीय शासक हैं। क्लियर है यहां तक की बात। अब यहां पे क्या हुआ है, एक युद्ध चल रहा है, एक युद्ध चल रहा है सूरजमल के साथ में और जो मुगल वाली सेना थी उसके साथ में शासन युद्ध चल रहा है, जिसमें जो मराठास थे, जो होलकर थे, उन्होंने भी यहां पे क्या किया, पार्टिसिपेट किया। और पार्टिसिपेट करते करते यहां पर एक युद्ध होता है, कुंभेर का युद्ध 1754 में, सत्रह सौ चौवन के कुंभेर के युद्ध में एक तोप के गोले के कारण इन खांडेराव की यहां पर क्या हो जाती है, इन खांडेराव की यहां पर मृत्यु हो जाती है। यानी कि यहां पर आप एक, एक चीज नोटिस कीजिएगा, यहां जो रानी की आप बात कर रहे हैं आज अहिल्याबाई होलकर की, अहिल्याबाई होलकर ने अपने संघर्षों को एक नई ऊंचाई पर ले, अपने संघर्षों से जीत कर उन्होंने अपने साम्राज्य को एक नई ऊंचाई पर ले गए। अभी देखेंगे आप कि यहां पर नौ वर्ष की एक पुत्री है, नौ वर्ष की एक लड़की है जिनका नाम है अहिल्याबाई, जिनका जिनका विवाह किसके साथ में हो रहा है, जिनका विवाह हो रहा है खांडेकर होलकर के साथ में। और शादी के कुछ टाइम पे ही अभी ये अभी जो खांडेराव होलकर ये शासन भी नहीं कर पाए हैं, और यही एक युद्ध में, कौन सा युद्ध था, कुंभेर के युद्ध में इनकी क्या क्या हो जाती है, यहां पर मृत्यु हो जाती है 1754 में। लेकिन ध्यान दीजिएगा यहां पर 1735 में महाराजा खंडेराव होलकर का विवाह देवी अहिल्याबाई होलकर के साथ में हो जाता है और अहिल्याबाई से उन्हें एक पुत्र और एक पुत्री भी होती है, जिसका नाम क्या होता है, जिसमें से एक का नाम होता है यहां पर मालेराव, पुत्र का नाम क्या है मालेराव, और पुत्री का नाम क्या है मुक्तिबाई, मुक्तिबाई। टोटल अगर देखा जाए तो खांडेराव की जो पत्नियां थी टोटल दस पत्नियां थी। कितनी पत्नियां थी? दस पत्नियां थी। और उन दस में से उन दस में से एक जिसने शासन किया, एक जिसने शासन किया उसका नाम क्या है, उनका नाम है अहिल्याबाई होलकर। क्या नाम है? अहिल्याबाई होलकर।
अब बात यह आती है कि सही दस में से दस ने शासन क्यों नहीं किया, अहिल्याबाई ने क्यों किया? तो आपको पता होगा हमारे पास हमारे प्राचीन काल में सती प्रथा का उल्लेख मिलता है। एरण अभिलेख का नाम सुना होगा आपने। एरण अभिलेख में सती प्रथा का उल्लेख मिलता है। एरण अभिलेख ध्यान रखना, एरण अभिलेख में क्या मिलता है? सती प्रथा का उल्लेख मिलता है। और आपको पता था कि अगर मान लीजिए प्राचीन काल में किसी किसी पति की मृत्यु, अगर पति की मृत्यु हो जाती है तो उसकी जो पत्नी, जो उसकी पत्नी थी उसके साथ में उसको क्या होना था? सती होना पड़ता था। यस और नो, यहां तक की बात क्लियर है ना? क्या होना पड़ता था? उसको सती होना पड़ता था अपने पति के साथ में। अब इनकी टोटल कितनी पत्नियां हैं? नौ पत्नियां हैं। कितनी पत्नियां हैं टोटल? दस पत्नियां हैं, जिसमें से नौ जो पत्नियां थी उन्होंने इनके साथ में क्या कर ली, खांडेराव के साथ में सती हो गई वो। और बची कौन? एक हमारे पास में अहिल्याबाई। तो बात ये आती है कि सर वो क्यों बच गई? तो यहां पर जो इनके पिता थे खांडेराव के, खांडेराव के जो पिता थे जिनका नाम क्या था, जिनका नाम था मल्हार राव होलकर। क्या नाम था? मल्हार राव होलकर। उन्होंने अपनी बहू से विनती की कि अगर यहां पर तुम भी सती हो जाओगी, मालेराव जो है वो बहुत छोटा है और यहां पर शासन करने के लिए कोई नहीं है, और ये मैं चाहता हूं कि अब मैं ये मानूंगा कि जिस युद्ध में, कुंभेर के युद्ध में खांडेराव की मृत्यु हुई है, वहां पर मेरा पुत्र नहीं मरा है, वहां पर मृत्यु किसकी हुई है? मेरी बहू की मृत्यु हुई है। और मैं चाहता हूं कि आप मेरी वजह से वहां पर क्या करें, शासन करें, मेरी तरफ से आप यहां पर क्या करें, इस राज्य को संभालें। अपने ससुर की बातों को सुनकर अहिल्याबाई थोड़ी सी पॉजिटिव होती है, मतलब थोड़ी सी सशक्त हो जाती है कि चलिए ठीक है कोशिश करते हैं। लेकिन अब पुत्र तो जो है वो क्या है, छोटा, तो यहां पर क्या किया है, माले राव को सिंहासन दे दिया जाता है और शासन करना कौन करता है प्रारंभ धीरे धीरे, अभी मल्हार राव होलकर कर रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे बात किस पे आ जाएगी, अहिल्याबाई होलकर पे। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, सत्रह, अभी टाइम कौन सा चल रहा है, ये 1735 में शादी हुई है, 1754 में इनके पति की क्या हो गई, मृत्यु हो गई है। 35 में शादी हुई है, चौवन में क्या हो गई, मृत्यु हो गई। लगभग 19 साल के अंतर में इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो जाती पति की। अब ये अहिल्याबाई जो है वो हो गई है विधवा। ठीक है, नौ पत्नियां थी, सती हो गई है, एक बची है केवल जिसका नाम क्या है, अहिल्याबाई। उस अहिल्याबाई ने यहां पर क्या किया कि माले राव को अपना जो प्रतिनिधि था, अपना शासक जो था वो नियुक्त कर दिया। लेकिन समय की विडंबना रही कि थोड़े ही टाइम बाद उनके जो पुत्र था जिसका नाम था, जिनका नाम था माले राव, उसकी भी कुछ टाइम के बाद में क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो आइए मेरे साथ में थोड़ा सा हम बात करेंगे यहां पर किसकी, अहिल्याबाई होलकर की। अहिल्याबाई होलकर जिनका जन्म 31 मई 1725 को महाराष्ट्र में हुआ था, जिनके पिताजी का नाम था मानकोजी शिंदे। क्या नाम था? मानकोजी शिंदे।
अब शादी भी हो गई 1735 में, 25 साल में, 1725 में क्या हुआ है, जन्म हुआ है। 1725 में इनका बर्थ हुआ है, 1735 में क्या हो गई, शादी हो गई, और 1754 में पति की मृत्यु भी हो जाती है। सोच लीजिए अब आप कि 20, 22, 21 साल की एक औरत जिसका पति क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है। दुखों का पहाड़ एकदम से टूट पड़ा, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने अपने आप को संभाला। अपने पति की मृत्यु के उपरांत लगभग देखा जाए तो 28 वर्षों तक, 28 वर्षों तक शासन किया, केवल अपने ससुर के कहने पर। और यहां से जो बात होती है ये थोड़ी सी बदल जाती है। जब उन्होंने शासन करना यहां पे प्रारंभ किया तो शासन करने के साथ साथ में उन्होंने बहुत सारे डेवलपमेंट के जो फंक्शन थे वो उन्होंने क्या कर दिए, स्टार्ट कर दिए। जिसमें से देखा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट जितने भी राज्य थे, आज आपको पता है भारत के 26 राज्यों में, भारत के 26 राज्यों में 20 in 26 states of India Holkar राजवंश की क्या है, संपत्ति है। होलकर राजवंश की क्या है, संपत्ति है होलकर राजवंश की। बहुत सारे डेवलपमेंट कार्य किए, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो घाट हो, चाहे कुएं हो, बहुत सारी चीजें उन्होंने अपने आप में बढ़ा दी। इसके साथ साथ में जो जनता थी उस जनता के लिए उन्होंने बहुत सारे विकास कार्य किए और इसी प्यार, इसी विकास के लिए उनको धीरे धीरे राजमाता की उपाधि भी दी जाने लगी। किसकी उपाधि दी जाने लगी? राजमाता की उपाधि भी दी जाने लगी। और इसी टाइम पे आपको पता होगा, मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बताया था कि ग्वालियर पर शासन कौन कर रहा था? सिंधिया। कौन कर रहा था यहां पर शासन? सिंधिया। और सिंधिया के मन में ये यहां बात आती है कि क्यों ना क्यों ना इस राज राजा विहीन साम्राज्य पे हत्या लिया जाए, इसको हत्या लिया जाए। जब इसे हत्याने की कोशिश की गई तो वहां के सेनापति थे जिनका नाम था सर्जेराव घाटगे, ये सिंधिया के सेनापति थे। सर्जेराव घाटगे जो सिंधिया के सेनापति थे, इन्होंने यहां पर मालवा पर क्या कर दिया, आक्रमण कर दिया। और यह खबर पहुंचाई गई इनके पास में अहिल्याबाई के द्वारा कि एक विधवा के द्वारा अगर आप हारेंगे तो सोच लीजिए आपकी कितनी बदनामी होगी। एक, एक विधवा के द्वारा मैं हार जाऊंगी तो कोई दिक्कत नहीं, मैं तो निर्बल नारी हूं, लेकिन अगर मैंने आपको हरा दिया तो आप सोच लीजिए क्या होगा। इस बात से यहां पर जो सर्जेराव घाटगे थे ये क्या चले गए, बाहर चले जाते, वापस चले जाते हैं। हालांकि नुकसान हुआ इंदौर को, लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की इस इंदौर को, इस मालवा को जीतने से बचाने के लिए। ध्यान दीजिएगा इस बात पे। दूसरी बात यहां पे इंपॉर्टेंट क्या आती है कि इन्होंने अपने युद्धों का सफल नेतृत्व किया, सफल नेतृत्व किया है और बहुत सारी चीजें अगर देखा जाए तो जो यूरोपीय पद्धति थी उन्होंने यहां पर उसको ही प्रयोग किया और इसके साथ साथ में महिलाओं को भी अपनी सेना में शामिल किया। आप ध्यान दीजिएगा, टाइम चल रहा है एटीन सेंचुरी, उस टाइम पर महिलाएं यहां पर पार्टिसिपेट कर रही हैं बैटल्स, युद्धों में, बैटल्स में क्या कर रही हैं, पार्टिसिपेट कर रही हैं।
अब यहां ध्यान दीजिएगा, मैंने अभी आपको बताया कि यहां पर राजधानी जो है वो क्या है, यहां पर इंदौर, ठीक है। और मैंने इसके साथ साथ में क्या बताया कि अहिल्याबाई होलकर ने अपना जो क्षेत्र था वहां से चीजों को क्या राज्य के बाहर भी थोड़ा सा बढ़ाया, और धीरे धीरे कहानी कहां पहुंच जाती है, कहानी पहुंच जाती है महेश्वर। कहां पहुंच जाती है कहानी? महेश्वर। अब आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा, दो क्वेश्चन पूछने वाला हूं। पहला क्वेश्चन मेरे आपके सामने ये ये बताइए कि जो बाजीराव प्रथम थे मस्तानी वाले, जो बाजीराव प्रथम थे मस्तानी वाले, उनकी समाधि मध्य प्रदेश के किस जिले में बनी हुई है? फटाफट से आंसर दीजिए। Very good evening all of you, very good evening. फटाफट से मुझे आंसर दीजिए, मध्य प्रदेश में बाजीराव प्रथम की समाधि किस जिले में बनी हुई है? और दूसरा क्वेश्चन, महेश्वर जो है वो मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जल्दी से आंसर दीजिए, फटाफट से आंसर दीजिए। बाजीराव प्रथम की समाधि मध्य प्रदेश के किस जिले में बनी हुई है? और दूसरा क्वेश्चन आपके सामने कि जो महेश्वर है वो मध्य प्रदेश के किस जिले में है? फटाफट से आंसर दीजिए जल्दी से। चंदेरी, आशा भरोसा ने आंसर दिया है चंदेरी। चलिए और बताइए, खजुराहो बिल्कुल सही, और बताओ फटाफट से बताओ, जल्दी से आंसर दो। खंडवा, प्रदीप गुजर, खजुराहो, चलो और दो आंसर, और आंसर दो। खरगोन, मिस्टर बिसेन, खंडवा, खजुराहो, प्रदीप गुजर, खरगोन, अक्षय मनोरे, बिल्कुल सही। सबसे पहले जो राइट आंसर दिया था वो दिया था मिस्टर बिसेन ने, और इसका आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश का जिला है जिसका नाम क्या है? खंडवा, यानी कि मध्य प्रदेश उसका जिले का नाम क्या है? Khargone. The right answer is Khargone. अगर आपसे पूछा जाए कि बाजीराव प्रथम की समाधि कहां बनी हुई है तो खरगोन जिले में है, और खरगोन जिले में ही कौन सा स्थान है यहां पर? महेश्वर। और तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर अगर मैं आपसे पूछूं, ये बताइए महेश्वर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? महेश्वर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? जल्दी से आंसर दीजिए फटाफट से। महेश्वर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? जल्दी से आंसर दो। खरगोन इसका राइट आंसर हो जाएगा। महेश्वर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? जल्दी से आंसर दो। ध्यान देना बेटा, एक क्वेश्चन यहां पर और बन जाता है, आपको पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश में दो जिले हैं जिनका नाम, एक का नाम है खंड खंडवा और एक का नाम है खरगोन। खंडवा और खरगोन, इन दोनों जिलों को क्या कहा जाता है? इन दोनों जिलों को कहा जाता है सुनहरे जिले। क्या कहते हैं? सुनहरे जिले कहा जाता है। कपास की खेती के कारण को क्या कहते हैं हम? सुनहरे जिले कहते हैं। किसको? खंडवा और खरगोन को, दोनों को कहा जाता है संयुक्त रूप से सुनहरे जिले कहा जाता है। ठीक है, तो ध्यान देना, महेश्वर किस नदी किनारे है? नर्मदा नदी के किनारे। बिल्कुल सही, सब लोगों ने बहुत अच्छा आंसर दिया है। तो ध्यान देना, मध्य प्रदेश के निमाड़ में स्थित महेश्वर को अपनी राजधानी विकसित किया।
पहले राजधानी क्या है? इंदौर। और इंदौर से राजधानी अब कहां चली गई है? महेश्वर। किसके द्वारा? अहिल्याबाई होलकर के द्वारा ये राजधानी कहां पहुंच गई? ये राजधानी पहुंच गई है महेश्वर में। और महेश्वर किस नदी के किनारे है? ये महेश्वर जो है वो नर्मदा नदी के किनारे है। नर्मदा नदी आपको पता है कि वहां पर बहुत सारे घाटों का निर्माण किया गया है और बहुत सारे जो घाट हैं उनका निर्माण अहिल्याबाई होलकर के द्वारा ही किए गए हैं। इसके साथ साथ में इसके साथ साथ में अभी पता है, आपको पता है, अभी हाल ही में काशी विश्वनाथ के कॉरिडोर का लोकार्पण लोकार्पण किया गया भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो अगर मैं आपसे पूछूं यहां पर काशी विश्वनाथ मंदिर जो है वो किस राज्य में है और वो किस नदी के किनारे है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट से आंसर दीजिए, जल्दी से फटाफट से आंसर दीजिए। काशी विश्वनाथ किस राज्य में है और वो किस नदी के किनारे स्थित है? जल्दी से आंसर दीजिए फटाफट से, ठीक है, जल्दी से आंसर दो। यूपी गंगा, बिल्कुल सही। अक्षय मनोरे ने आंसर दिया है यूपी और गंगा, बिल्कुल सही बेटा, राइट आंसर है आपका। काशी विश्वनाथ जो है वो उत्तर प्रदेश में है और वो गंगा नदी के किनारे है। काशी ये वही है जिसको हम क्या बोलते थे? बनारस। क्या बोलते हैं? बनारस। और इस बनारस का ही नया नाम क्या हो गया है? वाराणसी। क्या हो गया है? वाराणसी। और इसी बनारस में यहां पर काशी विश्वनाथ की मंदिर की स्थापना किसके द्वारा की गई? यह करंट में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इस बात पर याद रखना। देवी अहिल्याबाई होलकर के द्वारा, देवी अहिल्याबाई होलकर के द्वारा काशी में काशी विश्वनाथ मंदिर की स्थापना की गई। और वो वर्ष कौन सा था? तो बेटा ध्यान देना, वर्ष था 1780। 1780 में काशी विश्वनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? अहिल्याबाई होलकर ने। और दूसरी चीज कि यहां पर जो स्वर्ण, ऊपर जो स्वर्ण की परत लगी हुई है वो लगवाई गई थी महाराजा रणजीत सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? महाराजा रणजीत सिंह के द्वारा वहां पर ऊपर जो स्वर्ण परत है उसको लगवाया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट है, इस बात का आप लोग क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे। दूसरी चीज यहाँ पे क्या है, इसके साथ साथ में दो इंपॉर्टेंट चीजें, दो घाट आपको याद रखने हैं। अहिल्याबाई घाट, इसका निर्माण भी किसके द्वारा करवाया? महारानी अहिल्याबाई के द्वारा। और हरिद्वार में, और हरिद्वार में जो कुशावर्त घाट है इसका निर्माण भी अहिल्याबाई के द्वारा करवाया गया था। क्लियर है यहां तक की बात है? मुझे लगता है ये सारे इंपॉर्टेंट चीजें हैं। वाराणसी गंगा उसको बनवाया अभी अहिल्याबाई थे। हाँ बिल्कुल सही बात है आपकी, सत्यम तिवारी, बिल्कुल सही बात है आपकी। चलिए ठीक है, तो कुशावर्त घाट और अहिल्याबाई घाट, इन दोनों का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया है? अहिल्याबाई होलकर के द्वारा। और काशी विश्वनाथ मंदिर का जो निर्माण करवाया गया था उसको भी अहिल्याबाई होलकर के द्वारा करवाया गया था। ईयर अगर आपको याद करना हो तो यहां पर जो ईयर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? 1780। इसका आप आराम से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको एग्जाम में ये चीजें याद रहे। ठीक है, यहां तक की बात कोई दिक्कत तो नहीं है, सारी चीजें क्लियर है। स्थापना महेश्वर राजधानी किसने बनाया? अहिल्याबाई होलकर ने। क्या उपाधि थी इनकी? राजमाता की उपाधि थी। पुत्र का नाम क्या था? माले राव। पति का नाम क्या था? खांडे राव। और ससुर का नाम क्या था? मल्हार राव। सारो ये इंपोर्टेंट जो होलकर वंश है वो इनके इर्द गिर्द घूमता रहता है, क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, तो ध्यान रखना इस बात का भी आप लोग। क्लियर है? चले, जय मल्हार, जय महाराष्ट्र। चलिए, तो यहां तक की बात क्लियर है सबको? ठीक है, चलिए आगे देखें क्या इंपोर्टेंट है। अब यहां आप जो देख पा रहे हैं, ये सामने जो आप देख पा रहे हैं, ये जो दृश्य आपके सामने है, इसका नाम है महेश्वर। क्या नाम हो जाएगा इसका? इसका नाम हो जाएगा यहां पर महेश्वर। ठीक है, महेश्वर। और महेश्वर जो है वो यहाँ पर जो नदी आप यहाँ पर सामने देख पा रहे होंगे, ये नदी कौन सी है? तो आपने मुझे बता दिया है, इस नदी का नाम क्या हो जाएगा? नर्मदा। ठीक है, नर्मदा नदी हो जाएगी। उसके साथ साथ में आप सामने यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये दोनों ही चित्र जो हैं वो देवी अहिल्याबाई होलकर के हैं। अहिल्याबाई होलकर एक बहुत भगवान को पूजने वाली महिला थी। ये जितने भी अपने जितने भी इन्होंने दान कार्य किए, जितने भी इन्होंने डेवलपमेंट वर्क्स किए, उन सब में इनके साथ में आप देखते होंगे जिनकी भी इनकी मूर्तियां हैं, तो भगवान शंकर की एक शिवलिंग जो है वो हमेशा इनके साथ में रही। और ऐसा कहा जाता है कि ये जितने भी कार्य करते थे वो भगवान को मानने के साथ में, भगवान के द्वारा ही उन सबको करवाया जाता था। इसीलिए हमेशा अपने साथ में एक शिवलिंग जो थी उसको साथ में रखती थी। इसका मतलब लगता है कि ये देवपरायण, एक भक्तिपरायण महिला थी उस टाइम पे। चलिए, अब यहां पर एक इंपोर्टेंट एक किस्सा भी है। जो किस्सा है वो है इंदौर का आड़ा बाजार। इंदौर का आड़ा बाजार, ठीक है, ये इंपोर्टेंट चीज है। यहां से भी हो सकता है कि आपसे क्वेश्चन पता बन सकता है। जितने भी इंदौर वाले बच्चे अगर यहां पर मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो उनको ये पॉइंट अच्छे से समझ में आ जाएगा। हुआ ये, देखिए यहां पर संस्थापक कौन है, एक बार फिर मैं आपको बता दे रहा हूं, मल्हार राव होलकर संस्थापक हैं। पुत्र का नाम क्या है? खांडे राव, ठीक है। इनके पुत्र का नाम क्या है? मालेराव, ठीक है, मालेराव। तो मालेराव एक दिन अपने अपने रथ से यात्रा पर निकले हुए थे और वहीं पर एक बछड़ा और एक गाय अपने पुत्र, अब एक बछड़ा और एक जो गाय थी वो वहां पर सड़क पर बैठे हुए थे, दूध पिला रही थी वो। दूध पिलाते पिलाते होता है क्या है कि मालेराव के हथ रथ से यहां पर जो गाय थी इसके बछड़े की मृत्यु हो जाती है और वो बछड़ा क्या होता है? मर जाता है। जब वो बछड़ा मर जाता है, ग्रेट ब्रो कोई तो है यहां अपना, रोहित पटेल महेश्वर से पहले होलकरों की राजधानी इंदौर। चलिए, ठीक है, तो यहां पर क्या हुआ, जो बछड़ा था उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। और मृत्यु हो जाने के बाद में ये वाली जो बात थी वो यहां पर देवी अहिल्याबाई के पास में पहुंचती है। अहिल्याबाई को जब ये पता चलता है कि माले राव के रथ से किसी गाय के बछड़े की मृत्यु हुई है, वो वापस महल में महल में पहुंचती है और माले राव की पत्नी को बुलाया जाता है, उनकी वाइफ को बुलाया जाता है और उनसे पूछा जाता है कि अगर किसी गाय के बछड़े की मृत्यु कर जाती है तो मृत्यु करने के वाले साथ में क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए। वहां पर जो पत्नी होती है कि हाँ साहब बिल्कुल उसको मृत्यु दंड देना चाहिए। इसी बात को यहां से लेकर जो अहिल्याबाई थी अपने पुत्र माले राव को लेकर उसी जगह पर पहुंचती हैं और उसी जगह पर जब पहुंचती है उनको मारने के लिए धरती पर लेटा दिया जाता है, रथ चलाया जाता है। वहीं ये जो गाय होती है ये गाय उस रथ के सामने आड़ी खड़ी हो जाती है। क्या खड़ी हो जाती है? आड़ी खड़ी हो जाती है। कई बार उसको हटाया गया लेकिन वो गाय वहां से नहीं हटी। और इस कहानी के बाद में वो पर्टिकुलर जो स्थान था उसका नाम ही क्या पड़ गया, उसका नाम पड़ गया आड़ा बाजार। क्या नाम पड़ गया उसका? आड़ा बाजार पड़ गया। अगर आज भी आप जाएंगे तो यहां पर इंदौर में आपको आड़ा बाजार नाम की जगह एक अच्छे से देखने को मिल जाएगी, जहां पर बहुत छोटे छोटे मार्केट जो होते हैं, जो हर शहर में होता है, ऐसे ही मार्केट आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे bhopal का न्यू मार्केट हो गया, ग्वालियर का महाराज बाड़ा हो गया, ऐसे ही जब आप जाएंगे यहां पर इंदौर में तो यहां पर आपको आड़ा बाजार भी देखने को मिल जाएगा। क्लियर बात? टेम्पल, हाँ बिल्कुल सही। चलिए ठीक है बात, ये सारी चीजें क्लियर है यहां तक की। चलिए आगे देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। शासन अच्छा किया, बहुत सारा शासन किया, लेकिन थोड़ी सी यहां पर दिक्कत हो गई। दिक्कत क्या हुई कि सबसे पहले तो यहां पर पति की मृत्यु हुई। पति की मृत्यु होने के बाद में ससुर की मृत्यु हो गई मल्हार राव की, और मल्हार राव की मृत्यु होने के बाद में जो पुत्र था यानी कि जो माले राव था उसकी भी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। अब आप देख पा रहे हो कि यहां और थोड़े टाइम के बाद में इनकी जो पुत्री थी उसकी मृत्यु, और थोड़े टाइम के बाद में इनके जो दामाद था उसकी भी मृत्यु। मतलब जितने भी इनके वंश थे वो सारे के सारे यहां पर क्या होते गए, धीरे धीरे खत्म होते गए। और इतनी सारी समस्याओं के बावजूद भी देवी अहिल्याबाई ने अपने कर्तव्यों से कभी भी विमुख नहीं हुई। हमेशा उन्होंने जनता के विकास कार्य के लिए, हमेशा उन्होंने जनता की भलाई के लिए काम किया, और इसीलिए उनको देवी अहिल्याबाई या Rajmata Ahilyabai Holkar भी कहा जाता है। 13 अगस्त 1795 को इंदौर में अहिल्याबाई की मृत्यु हो जाती है और उनके सम्मान में ही भारत सरकार द्वारा 25 अगस्त 1966 को on 25th of August 1966 government of India introduced a ticket in memory of Devi Ahilyabai Holkar. और इसके साथ साथ में मध्य प्रदेश में भी अहिल्याबाई के नाम से एक पुरस्कार की यानी कि अवार्ड की स्थापना की गई। क्लियर है यहां तक की बात? सही है। मालेराव की पत्नी का नाम माले राव की पत्नी का नाम क्या था? जोशीना बाई। चलिए ठीक है, यहां तक की बात आगे देखते हैं। अब यहां पर अहिल्याबाई ने जो शासन किया, उस अहिल्याबाई के जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहां पर टोटल शासकों की संख्या कितनी हुई है, टोटल शासकों की संख्या हुई है चौदह। टोटल चौदह शासक हुए हैं और उन चौदह में से दो शासक और थी जो महिला शासक थी, जिसमें से एक का नाम क्या था, एक का नाम था अहिल्याबाई, और जो दूसरी यहां पर शासक हुई उनका नाम यहां पर हमको देखने को मिल जाएगा भीमाबाई। दो शासक हमको यहां पर देखने को मिल जाती है जो महिला शासक थे, यानी कि चौदह पुरुष शासक है और दो यहां पर क्या है, महिला शासक। क्लियर है बात? चलिए अब ये बात आती है कि चलिए ठीक है, उनकी मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद में शासन कौन करता है, तो ध्यान देना सूबेदार मल्हार राव की मृत्यु हो चुकी है, ससुर हैं, इनकी पहले मृत्यु हो चुकी है कुंभेर कुंभेर के युद्ध में। मालेराव होलकर की भी अल्प अल्प अवस्था में मृत्यु हो जाती है और शासन फिर कौन करता है, अहिल्याबाई होलकर। अब जब सब मृत्यु हो गई तो फिर काम कैसे चलेगा, तो अहिल्याबाई ने होलकर ने काम किया और काम करने के साथ साथ में इनके जो सेनापति थे जिनका नाम था तुकोजी राव, क्या नाम था, जिनका नाम था तुकोजी राव, जो वैसे वहां पर क्या थे, सेनापति थे, कमांडर इन चीफ थे तुकोजी राव, उन्होंने शासन अहिल्याबाई के बाद में खुद ने ले लिया। तो अगर मान लीजिए आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि अहिल्याबाई के बाद में शासन किसने किया, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा तुकोजी राव। क्या आंसर हो जाएगा आपका, तुकोजी राव, जो कौन थे, जो यहां पर इनके सेनापति थे। हालांकि इनके जो ससुर थे, मतलब जो चाचा अपने अपने ससुर के जो छोटे भाई के पुत्र थे, लेकिन उनका यहां पर ओहदा क्या था, सेनापति थे। सेनापति ने शासन किया और शासन करने के बाद में यहां पर काशीराव होलकर और यशवंत होलकर, ये दोनों पुत्र हैं किसके, तुकोजी राव के। ध्यान देना इस बात में, समझा दे रहा हूं आपको। तुकोजी राव, इनके दो पुत्र हैं, कौन कौन से, काशीराव होलकर और यशवंत राव होलकर। यशवंत राव होलकर, और ये ध्यान देना हो, यशवंत राव होलकर अंतिम शासक नहीं है, ये यशवंत राव होलकर जो आप देख पा रहे होंगे ये यहां पर प्रथम शासक है। कौन सा शासक है, यशवंत राव होलकर प्रथम है ये, ठीक है, क्लियर है। अब देना यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या हमको देखने को मिल जाएगी, जब काशीराव की बात कर पा रहे हैं, काशीराव जो है वो क्या है, डिसेबल्ड है, यानी कि क्या है, वो अपंग है। क्या है, अपंग है। और इस बात से यशवंत राव जो है वो क्या थोड़ा सा दुखित है कि नहीं, इसको शासन नहीं करने देना है। कुछ टाइम के बाद में इसको यहां से हटा दिया जाता है और शासन किसके पास में आ जाता है, यशवंत राव होलकर के पास। किसके पास आ जाता है, यशवंत राव होलकर के पास में। और ये वही यशवंतराव होलकर है जिसने अपनी राजधानी महेश्वर से फिर कहां पर ले गया, ये अपनी राजधानी को महेश्वर से हटाकर कहां ले गया, भानपुरा ले गया। कहां ले गया, भानपुरा। जल्दी से मुझे आंसर दो, भानपुरा मध्य प्रदेश के किस जिले में है, जल्दी से आंसर दो, भानपुरा मध्य प्रदेश के किस जिले में है, देखें तो जाने क्या, भानपुरा मध्य प्रदेश के किस जिले में है? जल्दी से आंसर दो फटाफट से। भानपुरा मध्य प्रदेश के किस जिले में है? सर दोनों में से बड़ा कौन है? बड़ा जो था वो यहां पर ये था काशीराव होलकर। कौन था? काशीराव होलकर। और ये छोटा था ये, लेकिन डिसेबल्ड था। ये क्या था? अपंग था, इसलिए इसको शासन करना उतना ज्यादा कैपेबल नहीं हो पाया। ठीक है, जल्दी से मुझे बताओ भानपुरा जो है वो मध्य प्रदेश के किस जिले में है? किस जिले में है? ग्वालियर में, उज्जैन। आंसर दीजिए, छतरपुर, उज्जैन। चलिए कोई बात नहीं। जो भानपुरा आप देख पा रहे हैं ये है मंदसौर जिले में। कहां पर है? मंदसौर जिले में है क्या? भानपुरा। ठीक है, तो ध्यान देना, राजधानी इंदौर, इंदौर से कहां चलेगी? महेश्वर, और महेश्वर से अब कहां चलेगी? मंदसौर, यानी कि मंदसौर के कहां पर? भानपुरा में। कौन लेके गया? यशवंतराव होलकर। और यहां पर इसने गन फैक्ट्री और इसके साथ साथ में तोप खाने भी स्थापित किए। गन फैक्ट्री और तोप खाने भी यहां पर क्या किए? स्थापित किए। ठीक है, मंदसौर, हाँ बिल्कुल सही, राइट आंसर इसका मंदसौर हो जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ स्पेशल यहां पर जो शासक थे वो हम यहां पर देख पा रहे हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या रहती है, बहुत सारे शासकों ने शासन तो किया, लेकिन कुछ स्पेशल चीजें जो वो हमेशा यहां पर बनी रहती हैं, जिनमें से एक इंपॉर्टेंट शासक जो हमारे पास में वो है यहां पर शिवाजी राव होलकर। ये बहुत ही शक्तिशाली, जितने शासक आप यहां पर देख पा रहे हैं इन सब में शक्तिशाली कौन है यहां पर? शिवाजी राव होलकर। इसके साथ साथ में न्यायप्रिय भी है, और इनके द्वारा ही इंदौर में जो लालबाग पैलेस है उसकी यहां पर क्या की गई? उसकी स्थापना की गई। लालबाग पैलेस की यहां पर क्या की गई है? स्थापना की गई है। और इनके टाइम पर एक बहुत भयंकर 1899 का अकाल भी पड़ता है। क्या पड़ता है यहां पर? अकाल पड़ता है। इस अकाल के कारण हुआ ये कि जितने भी यहाँ के जो साहूकार थे, या हम बोल सकते हैं कि जितने भी यहाँ पर जो व्यापारी थे, उन सबको शिवाजी राव ने अपने महल में बुलाया और उनसे बोला कि आपके पास में जितना भी धन है वो यहां पर लिखाइए, राज्य को अभी इसकी आवश्यकता है, राज्य उसकी, राज्य को भी क्या इसकी आवश्यकता है। अब साहूकार जो व्यापारी थे उन्होंने सोचा कि अगर मान लो हमने इनको बता दिया तो ये पूरा का पूरा धन हमसे लूट लेंगे, ले जाएंगे हमसे लूट के। तो अगर मान लीजिए किसी के पास में 500 बोरी थी तो 500 बोरी के साथ में उन्होंने क्या बोल दिया, नहीं साहब हमारे पास तो 30 बोरी है, 30 बोरी उन्होंने लिखवा ली। 500 बोरी थी, लिखवाई कितनी? 30 बोरियां। ऐसे जिसके बाद 200 थी, 250 थी, बहुत 10-15 बोरी, 100 बोरी, 40 बोरी, 15 20, 2 बोरी ऐसा लिखवा दिया। जब ये बात पता चली शिवाजी राव को तो उन्होंने बोल दिया, देश अपने जो क्षेत्र की जनता थी उन्होंने बोल दिया कि आप जाके अनाज मंडी को लूट लीजिए। क्या बोला जनता से? आप जाके अनाज मंडी को लूट लीजिए। रात में जनता ने पूरी मंडी जो थी वो लूट डाली।
ये लूटने के बाद में जो व्यापारी थे, जो व्यापारी थे वो किसके पास पहुंचे? शिवाजी राव के पास में। बोले कि महाराज आपके शासनकाल में जितनी मंडियां थी हमारी लूट ली गई। बोले कोई दिक्कत नहीं है, आपका जितना पैसा था वो मैं दूंगा आपको। हाँ भाई तुम्हारी कितनी बोरी थी? बोला सर मेरी 500 बोरी थी। देखो इसका हिसाब किताब लिखी वहां पर कितनी है, केवल 30 बोरी। इसको 30 बोरी का क्या दे दो, पैसा दे दो। तो इस तरीके से बहुत ही ज्यादा न्यायप्रिय जो शासक रहा है उनका नाम क्या हो जाएगा यहां पर? शिवाजी राव होलकर। क्या नाम हो जाएगा उनका? शिवाजी राव होलकर। ठीक है, क्लियर है यहां तक की बात? जी सर, लाल बाग में मालवा उत्सव होता है, बिल्कुल सही। हाँ, तो उसी लाल बाग की जो स्थापना की गई है वो शिवाजीराव होलकर के द्वारा ही की गई है बेटा, याद रखना इस बात को, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज, अगर मान लीजिए आपसे पूछा जाए होलकर वंश का संस्थापक कौन था, तो आप उसका आंसर देंगे मल्हार राव होलकर। अंतिम शासक कौन था? यशवंतराव होलकर। और इसमें से किसको देवी की उपाधि दी गई है, तो अहिल्याबाई होलकर। राजमाता को क्या कहते हैं हम? अहिल्याबाई होलकर। मल्हार राव के पुत्र का नाम क्या था? खांडेराव होलकर। उनके पुत्र का नाम क्या था? मालेराव होलकर। ये सारे क्वेश्चन exam में पूछे जा सकते हैं, आप इस बात का ध्यान, ध्यान रखना इस बात पे। You are so smart, yes obviously. चलिए अब यहां पर बात की जाती है इंदौर के रजवाड़ा की। इंदौर का रजवाड़ा जो आज भी एक प्रसिद्ध इमारत है इंदौर की, लोग आज भी इसको देखने के लिए जाते हैं। तो exam में अगर मान लीजिए आपसे क्वेश्चन पूछने के लिए आता है कि बताइए कि यहां पर इसकी स्थापना या इसको निर्माण कार्य किसने प्रारंभ किया था, तो बेटा इसका निर्माण प्रारंभ किया गया था 1747 में होलकर राजवंश के प्रथम शासक मल्हार राव होलकर के द्वारा। मल्हार राव होलकर के द्वारा इसकी क्या की गई थी? शुरुआत की गई थी, ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछने वाला हूं, जल्दी से आंसर देंगे आप मुझे, है ना। पानीपत का पानीपत का तृतीय युद्ध, पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था? फटाफट से आंसर दो। और ये किसके बीच में हुआ था? गूगल यूज नहीं करना है आपको। पानीपत का तृतीय युद्ध किसके बीच में हुआ था? फटाफट से आंसर दीजिए, फटाफट से आंसर दीजिए। पानीपत का तृतीय युद्ध किसके बीच में हुआ था और कब हुआ था? जल्दी से आंसर दो। रजवाड़ा बीस रुपए टिकट बेटा, हाँ होलकरों की पूरी कुंडली पढ़ डाली। 1761 में मनीष कुमार ने आंसर दिया है 1761 में। अठारह सारे जश्न यही मनाते हैं 1761 1761। ऋतु अग्रवाल ने बोला है 1761। अब्दाली वर्सेस मराठा, बिल्कुल सही। हर्षवर्धन का आंसर आ गया है, 1767 नहीं है, नहीं गलत बात है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा यहां पर 1761, 1761। किसके बीच में? मराठाज। और इसके साथ साथ में यहां जो शासक है उसका नाम क्या है? अहमद शाह अब्दाली।
अहमद शाह अब्दाली जो है इसके बीच में हुआ था। और इसी के द्वारा भारत के एक शहर की स्थापना की गई है। फटाफट से उसका आंसर दे दो मेरे शेरों, ये बताओ अहमद शाह अब्दाली ने भारत के किस शहर की स्थापना की थी? फटाफट से आंसर दो। अहमद शाह अब्दाली ने या किस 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 राज्य का, किस क्षेत्र, किस शहर का नाम बदल दिया था? आंसर देना फटाफट से, जल्दी से आंसर दो। अहमद शाह अब्दाली के द्वारा किस शहर का नाम बदल दिया गया था? आंसर दीजिए, देखें जरा आता है कि नहीं, जल्दी से आंसर दो। खबर नहीं है, चलिए कोई बात नहीं। यहां पे बता दूं आपको, अहमद शाह अब्दाली जिसने यहां पर जो नाम बदला था वो बदला था अहमदाबाद। अहमदाबाद का नाम जो था वो बदल दिया गया था किसके द्वारा? अहमद शाह अब्दाली के द्वारा। अब मुझे बताएंगे फिर अहमदाबाद का पुराना नाम क्या था? जल्दी से आंसर दो। बिल्कुल सही, राइट आंसर है आप सबका। ये मुझे बताएंगे कि यहां पर अहमदाबाद का पुराना नाम क्या था? जल्दी से आंसर दो, फटाफट से आंसर दो। अहमदाबाद का पुराना नाम क्या था? ठीक है, तो बेटा ध्यान देना है इस बात पे, इंपॉर्टेंट चीज क्या है हमारे सामने, तीन युद्ध हुए थे पानीपत के, तीन युद्ध हुए थे। देखिए जो पहला युद्ध हुआ है, इसको इरेज करके थोड़ा सा आपको समझा दें यहाँ पर, ये डाइट जो चीज है ये आपके माइंड में बैठ जाएगी। ठीक है, अहमदाबाद का पुराना नाम बताना है आपको, जल्दी से आंसर देना, ओल्ड नेम ऑफ अहमदाबाद। चलिए देखें जरा मेरी बात, पानीपत का, पानीपत यानी कि हरियाणा, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 में इब्राहिम लोदी और बाबर के द्वारा। हमने पढ़ लिया था यहाँ पे, इब्राहिम लोदी और बाबर के द्वारा। बिल्कुल सही, सबसे पहले आंसर दिया है हमको हिंदुज्म एंड ट्रेडिशन ने, कर्णावती, अभय राजपूत कर्णावती, बिल्कुल सही, हिंदुज्म कर्णावती, प्रदीप गुर्जर कर्णावती, विकास मिश्रा कर्णावती, बिल्कुल सही, राइट आंसर है आपका। इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? कर्णावती। ठीक है, तो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ है 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, फर्स्ट बैटल। दूसरा यहां पर हुआ है 1556 में अकबर और राणा सांगा के बीच में, दूसरी युद्ध। ठीक है, और तीसरा जो हुआ है वो हुआ है 1761 में, 1761 में मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में। अब हुआ ये कि जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इस युद्ध में जो मराठास थे वो अहमद शाह अब्दाली के द्वारा बुरी तरीके से क्या हो गए बेटा, बुरी तरीके से हार गए। पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठास जो थे वो अहमद शाह अब्दाली से क्या हो गए, हार गए। और इस हारने के कारण जो मल्हार राव होलकर थे उस सदमे से उनकी क्या होने लगी, तबीयत खराब रहने लगी और तबीयत खराब रहने के कारण इसका जो निर्माण कार्य था उसको क्या कर दिया गया, रोक दिया गया। इसका निर्माण कार्य रोक दिया गया और आज भी इसकी जो इमारत है ये आपको इंदौर में देखने को मिल जाएगी और बाकायदा शासन के द्वारा इससे टिकट लिया जाता है। इसका देखने का क्या लिया जाता है, टिकट लिया जाता है। दस रुपए या बीस रुपए इसका टिकट भी है। ठीक है, प्रयोग क्या किया गया है, प्रयोग किया गया है यहां पर लकड़ी का, ईंट का, मिट्टी का और शैली कौन सी यहां पर, फ्रेंच शैली। कौन सी, फ्रेंच। और फ्रेंच का मतलब यहां पर क्या आ जाएगा हमारे सामने, फ्रांस आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फ्रांस आ जाएगा। फ्रांस, फ्रांस वही जिसकी राजधानी क्या है, जिसकी राजधानी है पेरिस। क्या है राजधानी जिसकी, पेरिस। और पेरिस किस नदी के किनारे, पेरिस किस नदी के किनारे बसा हुआ है, फटाफट से आंसर दो, जल्दी से आंसर। अकबर और हेमू के बीच में हुआ था बेटा, अकबर और हेमू के बीच में हुआ था मेरे भाई विक्रम सिंह शेखावत, हिंदू शासक। हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में राणा सांगा और अकबर के बीच में। काहे सीरियस ले जाते हो, बोल तो रहे हेमू, चीजें भी थोड़ी थोड़ी देखते रहना चाहिए, है ना। क्या नाम था तुम्हारा, विक्रम सिंह शेखावत। हाँ, तो राजधानी क्या है इसकी, पेरिस। और पेरिस किस नदी के किनारे बसा हुआ है, सीन नदी के किनारे। ठीक है, बात क्लियर है यहां तक की बात है आपको। शैली कौन सी यहां पर, फ्रेंच शैली। और ध्यान देना इस बात पे, यहां पर इस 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 रजवाड़े को तीन बार हानि पहुंचाई गई, तीन बार, तीन बार यहां पर हानि पहुंचाई गई। कैसे? पहली बार तो आपको पता है घाटगे ने जब आक्रमण किया था, घाटगे कौन था, सेनापति था, किसका, सिंधियास का। उसने जब आक्रमण किया तो यहां का जो हिस्सा था इसको क्या कर दिया गया, जला दिया गया। लकड़ी का था तो क्या हुआ, जल गया। दूसरी बार यहां पर ऑटोमेटिकली क्या लग गई, आग लग गई, दूसरी बार आग लगी। और तीसरी बार 1984, 1984 के जो सिख दंगे हुए थे, सिख दंगे, उस सिख दंगे में भी यहां पर जो रजवाड़ा था इंदौर का, इसको हानि पहुंचाई गई, इसको हानि पहुंचा दी गई। 1576 हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में हुआ है मेरे भाई। ठीक है, ठीक है, तो यहां ध्यान रखना इस पर 1747 में मल्हार राव जो होलकर थे उन्होंने रजवाड़ा की यहां पर क्या रखी थी। तबीयत ठीक है आपकी विक्रम सिंह? बाबर की तो बेटा मृत्यु हो गई थी 1530 में ही। थोड़ा सा फोकस करो चीजों पे, उड़ता हुआ तीर नहीं लेना चाहिए है मेरे भाई। बाबर की मृत्यु 1530 में हो गई थी और हल्दीघाट का युद्ध 1576 में हुआ था।
चेक करो एक बार गूगल से। चलो <laughs> ठीक है बात। तो यहां पर अगर आपसे बात की जाए कि इंदौर में जो वर्तमान की महारानी है, इंदौर की वर्तमान महारानी जो आप हमारे सामने देख पा रहे होंगे, इनका नाम है उषा देवी मल्होत्रा। ये सामने स्क्रीन आप देख पा रहे हैं, इनका नाम क्या है? इनका नाम है उषा देवी मल्होत्रा। क्या नाम है इनका? उषा देवी मल्होत्रा, जो महाराजा यशवंतराव होलकर द्वितीय जो लास्ट शासक थे, और उनकी पत्नी जिनका नाम क्या था, संयोगिता राजे, इनकी दोनों की जो संतान हुई उनका नाम क्या है? उनका नाम है उषा देवी मल्होत्रा। और इनका जो विवाह हुआ वो किसके साथ में हुआ है? सतीश मल्होत्रा के साथ में। सतीश मल्होत्रा जो भारत के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन भी हैं। ठीक है, क्लियर है यहां तक की बात? हाँ हाँ बिल्कुल सही, पंद्रह सौ छिहत्तर बोल तो रहे हैं, पर उस लाल से तो पूछो, विक्रमजीत से लाल ये कह रहा है कि राणा प्रताप और उनके बीच में हुआ था। राणा, हाँ बिल्कुल सही, राणा प्रताप और अकबर के बीच में पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ है, यही बोल रहे हैं, पर वो सांगा और बाबर के बीच में करवा दे रहा है, और बाबर की मृत्यु पंद्रह सौ तीस में हो गई मेरे भाई। वो प्रथम, चलो लगे रहो तुम अपने आप में, चलो ठीक है। तो ध्यान देना यहाँ पर उषा देवी मल्होत्रा जो है वो यहाँ पर क्या है, अभी यहाँ की महारानी है जो होलकर राजवंश से संबंधित है। ठीक है, चलिए कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर एक इंपोर्टेंट मंदिर जो है हमारे पास में, ये है मल्हारी मार्तंड देवस्थान मंदिर, जो होलकरों का राज मंदिर था। जो होलकरों का क्या था, वो राज मंदिर था। अभी भी रानी है, हाँ बिल्कुल सही, अभी भी रानी है। जैसे ग्वालियर में सिंधिया जो है वो उनको श्रीमंत महाराजा ज्योतिरादित्य सिंधिया बोला जाता है, ऐसे ही ऐसे ही यहां पर क्या है, ऐसे ही यहां पर ये महारानी भी है। ठीक है, चलिए तो यहां पर मंदिर की बात करें, इसका निर्माण नाइनटीन एटी फोर में ये जलकर खाक हो गया था। निर्माण की जब बात करते हैं तो कई जो होलकर शासक थे उनके द्वारा नीत जो उनकी पीढ़ियां जो होती हैं उनके द्वारा इस मंदिर का निर्माण कार्य करवाए गए हैं। बहुत सारे, अगर आज भी आप देखने जाएंगे इस मंदिर के अंदर तो बहुत सारे जो होलकर राजा हैं उनके कार्य, उनके जो उनकी जो प्रतिमाएं हैं, उनके जो चित्र हैं वो इस मंदिर के अंदर लगे हुए हैं। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि मध्य प्रदेश में मल्हारी मार्तंड देवस्थान मंदिर कहां पर है, तो इसका आंसर आप लोग क्या देंगे, ये देंगे आप इंदौर में, जो किस वंश से संबंधित है, जो कि होलकर वंश से संबंधित है। किस वंश से संबंधित है ये? होलकर वंश से संबंधित है। क्लियर है यहां तक की बात एकदम क्लियर है। देखिए सारी चीजें मैं एक्चुअली में जो पिक्चर्स हैं उनका यूज इसलिए किया जाता है इसमें। सर हिस्ट्री करवा दीजिए आप प्लीज। हाँ हम कोशिश करेंगे उस बात की, कोशिश करेंगे, क्या नाम कैरिडर, कोशिश करेंगे।
उषा राजे, उषा राजे मल्होत्रा, उषा देवी मल्होत्रा या उषा राजे मल्होत्रा बोल सकते हैं, ठीक है, ध्यान देना इस बात पे। ताजमहल के बारे में हम जानना चाहते हैं, ताजमहल के बारे में बताएंगे तुमको, आगरा चलेंगे हम, मैं और तुम, फिर वहीं बताऊंगा मैं आपको। चलो ठीक है, तो ये अब जब बात की जाती है क्षेत्रीय मुद्रणालय की, या फिर हम बोल देंगे इसको क्या, राजकीय मुद्रणालय। मुद्रणालय का मतलब क्या होता है, जहां पर मुद्रा बनाई जाती है, मुद्रा को ढाला जाता है। और जब यहां की बात की जाती है, जब यहां की बात की जाती है तो यहां पे उस टाइम पे क्या किया जाता था, मध्य प्रदेश का पहला अखबार जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है मालवा समाचार, जिसका नाम क्या है, मालवा समाचार। इस बात पे आप लोग क्या करेंगे, ध्यान देंगे। ये मालवा समाचार यहां से प्रकाशित होने वाला पहला हिंदी समाचार पत्र था। क्या था ये? पहला हिंदी समाचार पत्र था, जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था मालवा समाचार। क्या नाम था? मालवा समाचार। क्लियर है? चलिए तो ध्यान देना इस बात को। ये भी कहां पर है? ये भी इंदौर में ही स्थित है, जो 19वीं शताब्दी में होलकर राज का मुख्य पत्र था। क्या था? मुख्य पत्र था, मतलब उनको जो बोलना था, था वो मालवा समाचार में प्रकाशित कराते थे। और ये वहां का पहला हिंदी समाचार पत्र है जो मध्य प्रदेश का है। ठीक है, यहां तक की बात क्लियर है सबको? चलिए, हर कोई जानता है महल के बारे में, नहीं, लेकिन क्या होता है कभी कभी लोगों को इंटरेस्ट भी आ जाता है कहानी सुनने में। शुभ मामले, समझो मेरी बात को। चलिए, अब इंपॉर्टेंट चीज, दूसरी जो चीज है वो क्या है बेटा, यहां पर गोपाल मंदिर। ये यहां पर आप देख पा रहे होंगे सामने गोपाल मंदिर, ये सामने लिखा हुआ है मध्य प्रदेश शासन द्वारा संचालित, छोटे छोटे वर्डों में क्या लिखा हुआ है, मध्य प्रदेश। अभिषेक विश्वकर्मा, हाँ चलेंगे अपन, तुमको भी ले चलूंगा, ठीक है, ध्यान देना इस बात पे। चलो, तो जो गोपाल मंदिर है ये मध्य प्रदेश शासन द्वारा संचालित है और यहां पर इसका जो निर्माण करवाया गया है वो करवाया गया है कृष्णाबाई होलकर के द्वारा। किसके द्वारा? कृष्णाबाई होलकर के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। यानी कि यशवंतराव होलकर जो थे, ध्यान देना आपको, यशवंतराव होलकर तुकोजीराव के पुत्र जो थे, उनकी विधवा जो थी वहां पर उसके द्वारा यहां पर गोपाल मंदिर का निर्माण करवाया गया है। और ये जो गोपाल मंदिर है ये भी कहां पर है? ये भी इंदौर में ही स्थित है। ठीक है, यहां तक की बात क्लियर है? एवरीथिंग इज क्लियर? ठीक है ना सारी चीजें? अरे सबको ले चलूंगा मेरे भाई, चिंता क्यों कर रहे हो, ले चलूंगा, लेकिन पहले चलना पड़ेगा ना, उसके लिए पहले टाइम वेट तो करो। चलो कोई बात नहीं। चलिए, तो यहां तक की जितनी कहानी थी, ध्यान देना, जितने भी पॉइंट हमने यहां पे देखे वो सारे के सारे पॉइंट आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
मेरी से हमेशा सर मैं सिर्फ ताजमहल का नाम सुना हूं, देखा नहीं हूं। हाँ तो ले चलूंगा ना, चिंता काहे कर रहा है। उज्जैन सिटी में <laughs> ताजमहल जो है वो देखा जाए तो bhopal में भी है, ताजमहल जो है वो आगरा में भी है, हमने लास्ट क्लास में बात की थी आपसे। और एक ताजमहल जो नहीं बन पाया वो बुरहानपुर में भी था, ताप्ती नदी के किनारे। ठीक है, चलिए, सो आज का सेशन बच्चों हुआ यही समाप्त। बाकी सारी बातें करेंगे हम अब कल। अगर जितना भी मैंने आपको यहां पर बताया वो आपको समझ में आ गया हो, अच्छी बात है, अपने नोट्स बना लीजिए। अगर आपको कोई चीज समझ में नहीं आई है तो बाकायदा आप मुझे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। मेरी से हमेशा से, हमेशा जब से मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया है, हमेशा से ये कोशिश है कि मैं आपको बेस्ट से बेस्ट चीजें यहाँ पर बता पाऊं। तो यहाँ जो हमने आज होलकर के बारे में बात की थी, जितने भी क्वेश्चन आपसे मध्य प्रदेश के exam बनेंगे, चाहे वो मुख्य परीक्षा हो लोक सेवा आयोग की, चाहे वो प्राथमिक परीक्षा हो, चाहे व्यापम का कोई परीक्षा हो, उन सारी परीक्षाओं में यहां से प्रश्न बनने की प्रबल संभावना है। ठीक है, लेकिन औरंगाबाद में ताजमहल की फूहड़ नकल कहते हैं बेटा, उसको ताजमहल की फूहड़ नकल कहा जाता है। हाँ, जिसका निर्माण औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था, जिसको बीवी का मकबरा कहते हैं, बीवी का मकबरा कहा, कहा जाता है। चलिए, तो आज का सेशन हुआ यही समाप्त, बाकी सारी बातें करेंगे हम कल। बने रहिए मेरे साथ में। दीपेश कौशिक आपका आभार करता है। Thank you so much. Bharat माता की जय।